Hello everyone, welcome to learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class7 History के बुक का chapter 3 The Delhi Sultanate. इससे पहले हम लोग अभी थोड़ी देर पहले ही हमने अपलोड किया है सोशल साइंस का जो आपका civics है उसका चैप्टर 1 अपलोड किया है। और एक और चैनल है लर्नर बी एक्स्ट्रा के नाम से, उसमें हम साइंस और मैथ्स कवर कर रहे हैं, तो उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए, उसमें साइंस काफ़ी सारा कुछ कवर हो रखा है। तो चैप्टर 2 में हम लोगों ने पढ़ा था कावेरी डेल्टा, मतलब साउथ के बारे में, मेनली लार्ज किंगडम्स जो थी साउथ में उनके बारे में हमने पढ़ा था। क्या आपने मैं ये नोटिस किया कि कोई भी मेंशन नहीं था उन किंगडम्स में दिल्ली एज इट्स कैपिटल के बारे में, है ना? क्योंकि जो दिल्ली है वो सिर्फ ट्वेल्थ सेंचुरी में ही कैपिटल बनी है। दिल्ली कब बनी कैपिटल? ट्वेल्थ सेंचुरी। और इससे पहले जो चैप्टर था उसमें हम लोगों ने, अ, लगभग नाइन्थ सेंचुरी, अलेवेंथ सेंचुरी तक की चीज़ें देखी थी। तो ये अभी नीचे हम लोगों को यहाँ पर ये देखिए टेबल 1 दी गई है, इसमें हमें बताया गया है कि जो दिल्ली के रूलर्स थे वो कौन-कौन रहे थे। सबसे पहले दिल्ली पर राज किया था तोमर्स ने, ठीक है। फिर उसके बाद अनंगपाल ने किया था, फिर उसके बाद चौहान आए थे, जिसमें मतलब तोमर्स में अनंगपाल हो गए, फिर पृथ्वीराज चौहान हो गए चौहान में, फिर टर्किश रूल, सबसे पहले राजपूतों ने रूल किया था, ठीक है, तोमर्स ने और चौहान्स ने। फिर टर्किश, जो टर्की से लोग आए हुए थे उन्होंने रूल किया, जिसमें कुतुबुद्दीन ऐबक था, इनके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। फिर शमशुद्दीन इल्तुतमिश, मतलब ऐबक इल्तुतमिश, फिर रजिया विमेन थी, फिर, अ, गियासुद्दीन बलबन ने किया। फिर उसके बाद खलजी डायनेस्टी आ गई, ज-, अ, अलाउद्दीन खिलजी और जलालुद्दीन और अलाउद्दीन खिलजी। फिर तुगलक डायनेस्टी आ गई, जिसको मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको पागल राजा कहा जाता है, है ना, मोहम्मद बिन तुगलक। फिर उसके बाद हमारा ये सैयद डायनेस्टी आई, थोड़े टाइम के लिए सैयद लोधी तो बहुत बहुत कम टाइम के लिए रहे हैं ये लोग तो। फिर इनके बाद कौन सी आई, इनके बाद आती है मुग़ल। मुग़ल जो डायनेस्टी है वो दिल्ली पर उन्होंने बहुत समय तक राज किया है। तो ये इस चैप्टर में हम लोग दिल्ली सल्तनत के बारे में ही पढ़ेंगे। दिल्ली में सबसे पहले जो कैपिटल बनी थी वो तोमर राजपूतों की बनी थी, who were defeated in the middle century, मतलब ट्वेल्थ सेंचुरी के मिडिल में चौहान्स ने, जिनको पहले चाहमान्स कहा जाता था, अजमेर के थे वो, और उन्होंने तोमर राजपूतों को हरा दिया था। It was under Tomars and Chauhans that Delhi become an important commercial centre. तो तोमर्स और चौहान्स के टाइम पर ही दिल्ली जो है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉमर्शियल मतलब बिजनेस का सेंटर बन गया था। काफ़ी सारे रिच जैन मर्चेंट जो थे वो इस सिटी में उन्होंने रहना शुरू कर दिया। काफ़ी उन्होंने टेम्पल्स वगैरह बनवाए और वहाँ पे कॉइन्स मिंट होने लगे, मतलब कॉइन्स मिंट होने लगे का सिक्के बनने लगे, और ये जो सिक्के यहाँ पे बनते थे इनको दहलीवाल कहा जाने लगा, और ये सिक्के काफ़ी ज़्यादा सर्कुलेशन में थे, काफ़ी लोग इनका इस्तेमाल करते थे। ट्रांसफॉर्मेशन, दिल्ली का जो बदलाव हुआ इनटू कैपिटल, ठीक है, जब दिल्ली कैपिटल बनी, आज तो हमारी दिल्ली ही कैपिटल है। That controlled vast area of the subcontinent started with the foundation of Delhi Sultanate at the beginning of 13th century. तो सबसे पहले ये ट्वेल्थ सेंचुरी के टाइम पर, अ, तोमर्स एंड राजपूत जो थे, तोमर राजपूत थे, और फिर चौहान आए। इनके बाद जो है टर्किश रूलर्स आ गए। उसी टाइम पर क्या हुआ, दिल्ली एक ऐसी कैपिटल बनी जिसने पूरे देश पर राज किया।
दिल्ली सुल्तान, जो दिल्ली सुल्तान्स थे वो उन्होंने काफ़ी बड़ी सी सिटी बनाई। Delhi Sultans build many cities in the area that we know now as Delhi. तो बहुत सारी मतलब शहर आसपास बसा दिया जिसको आज हम दिल्ली कहते हैं, जैसे दिल्ली, कून्हा, सीरी और जनपथ, ये सारे के सारे इलाके हैं ना दिल्ली के। मेट्रो में जाते हैं तो जनपथ आ जाता है, है ना, सीरी पुराना नाम है दिल्ली का। तो ये सारे के सारे हम लोगों ने देख लिए इसमें। अब आता है finding about the Delhi sultans. अब दिल्ली सुल्तान्स के बारे में जानते हैं। ऑल दो इंस्क्रिप्शंस, इंस्क्रिप्शंस होती हैं ऐसी चीज़ जो हमें लिखी हुई मिलती है। इंस्क्रिप्शंस में, सिक्कों में और आर्किटेक्चर मतलब जो चीज़ बनी हुई है, इससे हमें पता काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। स्पेशली वैल्यूएबल आर हिस्ट्रीज, और जो हमें इतिहास पता लगता है, ठीक है, तारीख सिंगुलर और तवारीख प्लूरल, ठीक है, रिटर्न इन पर्शियन। तो तारीख और तवारीख ये लिखी गई है पर्शियन में, पर्शियन एक भाषा है, उस भाषा में लिखी गई है। The language of administration during Delhi Sultanate. जो दिल्ली सल्तनत थी, कहाँ से आए थे ये लोग? ये लोग अभी टर्की से आए थे। उधर कौन सी भाषा का इस्तेमाल होता था? ये पर्शियन लैंग्वेज का इस्तेमाल होता था। तो जो लोग वहाँ से आए हैं वो अपने कोर्ट में कौन सी लैंग्वेज चलाएंगे? पर्शियन लैंग्वेज ही तो चलाएंगे ना। तो इनका सारा एडमिनिस्ट्रेशन का काम वेरी इंपॉर्टेंट कि दिल्ली दिल्ली सल्तनत जो थी उसकी एडमिनिस्ट्रेशन का काम किस में चलता था? पर्शियन में चलता था। तो ऑथर्स ऑफ तवारीख, जिन्होंने तवारीख लिखा है वह लर्नेड मैन, लर्नेड मतलब होशियार पढ़े लिखे लोग होते थे, जो सेक्रेटरी होते थे, एडमिनिस्ट्रेटर होते थे, पोएट होते थे और कोर्टियर्स। कोर्टियर्स होते हैं दरबारी, जैसे होते हैं ना मूवीज़ या शोज़ में दिखाते हैं, राजा होता है वो खूब सारे लोग आसपास बैठे होते हैं, वो दरबारी होते हैं। Who both recounted events and advised rulers on governance, emphasizing the importance of just rule. तो जो तवारीख थी ना, ये काफ़ी होशियार लोगों ने लिखी थी, पोएट, सेक्रेटरीज वगैरह। इसमें काफ़ी सारी इवेंट्स लिखी होती थी कि क्या-क्या आज से पहले हुआ है, क्या-क्या कानून बनाए गए हैं, और राजा को एडवाइस करते थे कि राजा को किस तरीके से राज्य करना चाहिए। अब ये सर्कल ऑफ जस्टिस क्या है भाई, देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे भी ये do you know वाला जो पार्ट है, Uh, do you know the circle of justice is an in, is an appropriate term to describe relation between the king and its subjects. ठीक है, क्या होता है इसमें? फ़ाखिर ए मुब्बीर रोट, फा किसने लिखा है सर्कल ऑफ जस्टिस के बारे में? फ़ाखिर ए मुब्बीर ने। तो ये लिखते हैं कि किंग जो है ना अपने सोल्जर, सैनिकों के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते। ठीक है, सैनिक जो है वो सैलरी पर काम करते हैं, सैलरी जो हम रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं, टैक्स लेते हैं पीजेंट से, उनसे आती है। बट पीजेंट तभी टैक्स पे कर सकते हैं जब वो खुश हो और उनके पास पैसा हो। This happens when the king promote justice and honest governance. और किसान कब खुश रहेगा? जब किंग जो है वो न्याय देंगे और बिल्कुल सच्चे तरीके से अपना कामकाज चलाएंगे। तो ये सर्कल ऑफ जस्टिस है, ये फ़कीर ई मुबद्दीर ने लिखी है कि सब लोग खुश होंगे तभी राज्य सही तरीके से चलेगा।
अब आगे कहते हैं, ये कुछ और डिटेल्स हैं, ये भी दिमाग में रखनी है आपने, ठीक है। पहली detail, the authors of Tawarikh lived in cities. तो ऑथर जो थे जिन्होंने तवारीख लिखी है, तवारीख में होता क्या था, तवारीख में पहले क्या हुआ है, अब क्या चल रहा है, कैसे कानून है, कैसे राज्य चलना चाहिए, ये तवारीख में लिखा होता था। तवारीख के जो ऑथर्स थे जिन्होंने तवारीख लिखी थी वो ज़्यादातर शहरों में रहते थे और ज़्यादातर दिल्ली में ही होते थे, और गांव वगैरह तो वो लोग बहुत ही कम जाते थे। तो ये लोग दिल्ली में रहते थे और हिस्ट्रीज़ लिखते थे। किसके बारे में, गांव वगैरह तो ये काफ़ी कम जाते थे, ठीक है। They often wrote their histories for sultans in hope for rich rewards. वो लोग क्यों लिखते थे, सुल्तान्स के लिए लिखते थे, राजा वगैरह के लिए लिखते थे ताकि उनको कुछ अच्छा पैसा मिल जाए। These authors advised rulers on the need to preserve an ideal societal order based on birth right and gender distinctions. Their ideas were not shared by everybody. और ये लोग क्या कहते थे, ऑथर्स ये जो थे कहते थे सुल्तान को कि जो बर्थ राइट है ना, कि जन्म का अधिकार है कि ये राजा बनेगा और सिर्फ लड़के राजा बनेंगे, है ना, लड़के को अधिकार होगा। ये, आ, ये जो होते थे तवारीख्स वगैरह में लिखा करते थे। बर्थ राइट क्या होता है कि भाई बर्थ से आपको ये चीज़ मिल गई, पीपल जो नोबल्स में पैदा हुए हैं उनको राइट मिल जाता है ज़मीन वगैरह का। मगर हमें एक एक्सेप्शन दिखता है, वन टू थ्री सिक्स। देखिए कितना सिंपल याद रखना है, वन टू थ्री और फिर उसके बाद सिक्स लगा देना है। ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी सिक्स में जो सुल्तान इल्तुतमिश थे उन्होंने अपने बेटों को ना काबिल मानकर अपनी जो बेटी थी रज़िया उसको सुल्तान बनाया था। क्रॉनिकलर मतलब जो उन उस समय के इतिहासकार थे Minhaj e Siraj recognise that she was more able and qualified than all her brothers, कि वो ज़्यादा एबल थी, ज़्यादा क्वालिफाइड थी, ज़्यादा अच्छी थी कि वो एक सुल्तान बन सके बजाय कि अपने भाइयों के। इसलिए रज़िया के जो पिता थे इल्तुतमिश, उन्होंने रज़िया को सुल्तान चुना। But she was but he was not comfortable at having a queen as a ruler. मतलब मिनहाज ई सिराज ने ये तो लिखा कि भाई वो ज़्यादा काबिल थी, मगर एक औरत राज करेगी इससे वो भी मतलब कंफर्टेबल नहीं थे, उन्हें ये चीज़ सही नहीं लग रही थी। और बाकी जो नोबल्स थे और जो दरबारी टाइप के लोग होते थे, नोबल्स की काफ़ी ज़्यादा चलती थी सल्तनत के टाइम पे, इन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा अटैम्प्ट करे कि हटा दिया जाए रज़िया को। उसको हटा दिया गया थ्रोन से ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी में, मतलब चार साल तक ही वो सुल्तान बनकर रह पाई या क्वीन बनकर रह पाई। जेंडर डिस्टिंक्शन का मतलब है कि हमारी सोसाइटी में बायोलॉजिकल डिफरेंस की मैन और वुमेन के काम अलग हैं, उनको अलग अलग तरीके से देखा जाता है, सोसाइटी में हमारी बहुत ज़्यादा चलता है। मिनहाज सिराज की रज़िया के बारे में थॉट इतना ज़्यादा ये वाली चीज़ तो खैर इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पे बताते हैं मिनहाज ई सिराज की जो क्वीन है उसका रूल अगेंस्ट है। किसके अगेंस्ट है? आइडियल सोशल ऑर्डर के। मतलब मिनहाज ई सिराज कहते हैं कि जो क्वीन है उसको रूल नहीं करना चाहिए, क्योंकि गॉड ने क्वीन को, एक औरत को रूल करने के लिए तो बनाया ही नहीं है, उनके औरत तो मैन के सबॉर्डिनेट होती है। इसलिए in the register of God's creation, since her account did not fall under column of man, how did she gain from all of her excellent qualities? फिर वो ये भी कहते हैं कि भाई इतनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटीज़ उसके पास कैसे आ गई जबकि वो तो एक औरत है।
ऐसा मिनहाज सिराज का मानना था कि औरतें नहीं होती काबिल। उन्होंने on her inscriptions and coins Razia mention that she was daughter of Iltutmish. उसने जो रजिया ने अपने सिक्के चलवाए और जो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, राइटिंग्स वगैरह होती हैं, उन्होंने माना कि वो एक क्वीन है और वो इल्तुतमिश की बेटी हैं। और ये बिल्कुल अलग है क्वीन रुद्रमा देवी। हो मे भी आप लोगों ने ये मूवी भी देखी हो, क्वीन रुद्रमा देवी पर एक काफ़ी अच्छी मूवी बनी हुई आप देख सकते हैं, जिन्होंने 1262 के टाइम पर रूल किया था। वो किसकी थी? काकतीय डायनेस्टी की थी, जो वारंगल इलाका है उसकी, आंध्र प्रदेश के पास ये पड़ता है। रुद्रमा देवी ने अपना नाम जो है इंस्क्रिप्शन पे चेंज कर दिया और प्रिटेंड किया कि वो एक मैन है। अनदर क्वीन दिद्दा, एक और क्वीन रही दिद्दा, जिन्होंने कश्मीर में रूल किया। उन्होंने हर टाइटल, उसका जो टाइटल था काफ़ी इंटरेस्टिंग था, इट कम्स फ्रॉम दीदी और एल्डर सिस्टर। ऑब्वियसली लोगों ने प्यार करते होंगे इसलिए उनका नाम दिद्दा पड़ गया था। तो एक रजिया सुल्तान रही हैं। ये वाला जो पोर्शन है ना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि फीमेल रूलर्स तो काफ़ी कम रही हैं ना इतिहास में। तो रजिया सुल्तान हमारे देश में देख लीजिए, जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है तब से सिर्फ एक ही प्राइम मिनिस्टर हैं जो फीमेल रही हैं, है ना? आपको पता ही होगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कितना पता है, ठीक है। और एक ही फीमेल प्रेसिडेंट रही है हमारे देश की, दोनों बताइएगा आप, ठीक है। तो रजिया रही हैं, रजिया सुल्तान थी कि ये जो क्वीन बनी थी, फिर उसके बाद रुद्रमा देवी थी और फिर दिद्दा थी कश्मीर की। रुद्रमा देवी थी कहाँ की? आंध्र प्रदेश की, काकतीय डायनेस्टी वारंगल। आगे है from garrison town to empire the expansion of Delhi Sultanate. Delhi Sultanate जो है वो किस तरीके से फैली, तो यहाँ पे देखते हैं। ये मैप बताता है कौन कौन से इलाके शमशुद्दीन इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने कब्जा लिए थे। ये पूरा इलाका इल्तुतमिश के कब्जे में हो गया था। तो देखिए, in the early thirteen century, thirteen century के शुरुआत में जो दिल्ली का कंट्रोल था ना, सुल्तान sultan really went beyond heavily fortified towns occupied by garrisons. तो इसमें क्या है, तो स्टार्टिंग में जो दिल्ली के सुल्तान थे ना, उनका कंट्रोल मतलब सिटी के बाहर के इलाकों में नहीं होता था, और और वो जो व्यापार था, जो उनको गिफ्ट्स आते थे या फिर लूट माट करके जो सप्लाई आती थी उन पर वो डिपेंड करते थे। मतलब शहर शहर के इलाकों में तो उनका कंट्रोल होता था, बाहर बाहर उनका कंट्रोल काफ़ी कम होता था। Controlling garrison towns, garrison towns क्या है देखिए, ये देखिए, अब fortified settlement with soldiers, garrison town जहाँ पर सोल्जर्स होते हैं। और हिंटरलैंड, हिंटरलैंड का मतलब होता है कि बाहर का इलाका, सिटी से बाहर का, ठीक है। तो garrison town, controlling garrison town in distant Bengal and Sindh from Delhi was extremely difficult. मतलब दिल्ली में बैठ करके बंगाल सिंध को कंट्रोल कर पाना काफ़ी मुश्किल हो जा रहा था। रिबेलियन मतलब विद्रोह हो जाते थे Even bad weather could snap fragile communication routes. ठीक है, तो इसमें क्या था कि दूर दूर के जो इलाके होते थे उसमें विद्रोह हो जाते थे और कई बार मौसम की वजह से भी कम्युनिकेशन बैठ नहीं पाता था इतनी दूर रूल करने के लिए। तो दिल्ली अथॉरिटी जो थी ना उसको चैलेंज किससे था? मंगोल से। मंगोल जो है मंगोलिया से आते थे, अटैक करते थे खूब पेल के, पूरी दुनिया में खूब अटैक किए इन्होंने, इंडिया में ये नहीं कर पाए थे अटैक। दिल्ली अथॉरिटी को ये भी डर था कि मंगोल जो है वो अफगानिस्तान से आएंगे और अटैक कर देंगे। तो challenge by Mongol invasions from Afghanistan and by governors who rebelled at any sign of the Sultan weakness. और जो गवर्नर्स भेज रखे हैं सुल्तान ने अलग अलग इलाकों में, अगर सुल्तान ज़रा सा भी वीक पड़ा तो गवर्नर रिबेल कर देंगे, आ, मतलब सुल्तान के खिलाफ चले जाएंगे। Sultan barely surprised survive these challenges. और अगर कोई गवर्नर चैलेंज कर देता था तो सुल्तान उसको मतलब सर्वाइव ही नहीं कर पाता था, उसका वो राज्य उससे छिन ही जाता था। और its consolidation occur during the reign of Ghiyasuddin Balban and further expansion under Alauddin Khilji and Muhammad Tughlaq. फिर मतलब ये बताया गया है कि जो गवर्नर अगर अटैक वगैरह करते थे तो सजेस्ट नहीं कर पाते था जो सुल्तान होता था, और सुल्तान के हाथ से वो वाला इलाका चला जाता था। बट क्या था, ये जो बलबन डायनेस्टी थी फिर तुगलक डायनेस्टी आई, इन्होंने ना थोड़ा सा अच्छे से कंट्रोल करके रखा चीज़ों पर। फर्स्ट सेट जो कैंपेन था along the internal frontier of Sultanate aimed at consolidating the hinterlands of the garrison towns. Internal frontier मतलब आपका हिंटरलैंड, ये आपका गैरिसन टाउन है, गैरिसन टाउन जहाँ पे आपके सैनिक हैं, उसके थोड़ा थोड़ा बाहर वाला इलाका वो आपका इंटरनल फ्रंटियर था, मतलब अपने ही देश के गैरिसन टाउन के बाहर वाला इलाका जिसमें पहले इतना कंट्रोल नहीं था, उस पर थोड़ा थोड़ा कंट्रोल बढ़ने लगा। During these campaigns forest were cleared in Ganga Yamuna Doab. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंटरनल फ्रंटियर में क्या क्या किया था। इसमें हिंटरलैंड्स का इलाका कैप्चर करने लगे थे, मतलब गैरिसन टाउन के बाहर बाहर वाला इलाका कैप्चर करने लगे थे। काफ़ी सारे कैंपेन चलाए गए जिसमें गंगा और यमुना दोआब, गंगा यमुना दोआब का मतलब है यहाँ से गंगा नदी भी निकल रही है, यमुना नदी भी निकल रही है, उसके आसपास खूब घने जंगल होते थे ना, तो उनको काटा गया। ठीक है, उसमें जो गैदर पेस्टोरल्स घुमंतु लोग होते थे उनको निकाला गया वहाँ से, और वहाँ पर पीजेंट्स को लैंड दे दिया गया और कहा गया कि चलो भाई इसमें खेती करो। काफ़ी सारे फोर्ट बनाए गए, काफ़ी किले बनाए गए, गैरिसन टाउन्स को और भी ज़्यादा बढ़ाया गया ताकि जो ट्रेड रूट है, जो व्यापार के रूट हैं और रीजनल ट्रेड, आपस में व्यापार अच्छे से हो सके। सेकेंड एक्सपेंशन, पहला एक्सपेंशन इंटरनल फ्रंटियर मतलब गैरिसन टाउन के आगे बढ़ा गया। गंगा यमुना दोआब में जो है वहाँ पे जो हंटर गैदरर घुमंतु लोग रहते थे उनको निकाला गया और एग्रीकल्चर के लिए किसानों को दे दिया गया, और वहाँ पे फोर्ट वगैरह बनाए गए और नए गैरिसन टाउन बनाए गए और ट्रेड रूट बनाए गए ताकि ट्रेड व्यापार अच्छे से हो सके।
सेकंड, सेकंड एक्सपेंशन जो है, सेकंड जो फैलाव हुआ था वो हुआ था एक्सटर्नल फ्रंटियर का। पहला फैलाव इंटरनल फ्रंटियर का अपने देश के अंदर अंदर ही, बाहर के इलाके थोड़े से। फिर एक्सटर्नल, इसमें मिलिट्री एक्सपेडिशन किए गए सदर्न इंडिया में, मतलब साउथ में आर्मी भेजी गई, साउथ के बिल्कुल अलग रूल चल रहा था तो वहाँ पर आर्मी भेजी गई, और ये स्टार्ट हुआ अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे and culminated with the Muhammad Tughlaq. ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे स्टार्ट हुआ और तुगलक के साइड में आ, साथ में पूरा ख़त्म सा हो गया। ठीक है, फाइनली उसने कब्जा लिया। देयर कैंपेन्स में अपने कैंपेन जो होते थे, सुल्तान था उसमें एलिफेंट, हॉर्स, स्लेव्स, ये सारे के सारे प्रेशियस मेटल्स ये लेके जाता था। मतलब खूब बड़ी बड़ी आर्मियाँ होती थी और खूब सब कुछ चलता था उनके साथ। By the end of Muhammad Tughlaq reign, Muhammad Tughlaq का जो रेन, रेन होता है शासन, मोहम्मद तुगलक का जब शासन खत्म हुआ, 150 years after somewhat humble beginnings, the armies of the Delhi Sultanate had marched across a large part of subcontinent. ठीक है, तो मोहम्मद तुगलक की रेन आते आते, मोहम्मद तुगलक का जब रेन ख़त्म हुआ और लगभग डेढ़ सौ साल के बाद जब ये मतलब सल्तनत का रूल स्टार्ट हुआ था, इसने काफ़ी सारा जो सब कॉन्टिनेंट का पार्ट था, मतलब इंडिया का पार्ट, जो दिल्ली सल्तनत थी ना, इसने काफ़ी सारे इंडिया के पार्ट पर लगभग डेढ़ सौ साल में कब्जा कर लिया था। अपने काफ़ी सारे आर्मीज़ जो दुश्मनों को हराया और उनकी सिटीज़ पर कब्जा कर लिया। सल्तनत यहाँ से टैक्स कलेक्ट करती थी, पीजेंट जो थे, from the peasantry and dispensed justice in its realm. तो टैक्स इकट्ठा करती थी तो अमीर होने लगे, ज़्यादा इलाका बढ़ गया इनका, ज़्यादा टैक्स आया, ज़्यादा अमीर हो गया और ज़्यादा पावरफुल हो गए। But how complete and effective was its control over such vast territory. अब इतने बड़े देश में कैसे कंट्रोल रहा होगा, ये देखिए पूरा एक्सपीडिशन लगभग आप समझ लिए पूरा का पूरा देश ही कब्जे में ले लिया था दिल्ली सुल्तानों ने। ठीक है, अब ये मस्जिद वगैरह जो इन लोगों ने बनवाई हैं, है ना, ये कंस्ट्रक्शंस वगैरह इसमें हमें बता रखे हैं। तो ये देखिए, ये तो मैप है कि कहाँ कहाँ वो गया था अलाउद्दीन खिलजी ने, कहाँ कहाँ कैंपेन किया। फिर ये कवात अल इस्लाम मॉस्क है, Quwwat al Islam mosque and Minar build during the last decade of twelfth century, twelfth century के अंत में बनाई गई थी। First city build by the Delhi sultans, Delhi Kuhna, Delhi Kuhna old city थी, ठीक है, इल्तुतमिश ने। तो ये वाला अब पार्ट हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे, क्लोजर लुक एडमिनिस्ट्रेशन का भी, और ये सारे जो डायग्राम्स हैं इनको भी अच्छे से पढ़ लेंगे। तो फिर वीडियोस बड़े हो जाते हैं, दो वीडियोस में बना आराम से, तो आधा चैप्टर हो चुका है कवर, आधा और बचा है, ये अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर कर लेंगे आगे का, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए, अच्छा लगा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और दूसरा चैनल है लर्नर बी एक्स्ट्रा के नाम से, उसमें साइंस पूरी कवर कर रहे हैं, उसको भी सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.